Aspirants, I am Payal Gupta. I welcome you all at Parcham Classes. आज के economy के सेशन में हम लोग concept of liquidity adjustment facility समझेंगे कि तरलता समायोजन सुविधा क्या होता है, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी होता क्या है, कैसे ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने में काम आता है और rbi किस तरीके से इनको कम ज्यादा करता है। और ये जितने भी टर्मिनोलॉजी आप यहाँ देख रहे हो, repo, reverse repo, LTRO, TLTRO, STLTRO, ये सब कुछ नए इनिशिएटिव्स हैं rbi के। क्या है ये सब, इन सब चीजों के बारे में हम समझेंगे। बट उससे पहले, आगे चलने से पहले, this is about me, आप मेरे बारे में यहां से जान सकते हैं। parcham classes आप लोगों के लिए SSC जीए का कोर्स लेके आया है, जिसके अंदर सभी सब्जेक्ट्स डिटेल्ड मैनर में कवर करवाए जाएंगे, जिसमें होगा GK, polity, history, geography, economy and science. Economy यहाँ पे मैं करवाऊंगी, बाकी फैकल्टीज को आप देख सकते हैं, आप जानते हैं बखूबी इनको। अगर आप लोगों को सिर्फ economy पढ़ना है तो economy का कोर्स मैं लेके आई हूं parcham classes पे, जहां पे बिल्कुल शुरू से, बिल्कुल जीरो से हम लोग हाई लेवल का सिलेबस कवर करेंगे। सारी पीडीएफ्स आप लोगों को मिलेंगी और यकीन मानिए आप लोगों को अगर ये कोर्स एक बार आप लोगों ने परचेज कर लिया, इसके बाद आप लोगों को कोई और अलग बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सभी करंट इश्यूज इसके अंदर इंक्लूड किए जाएंगे, सभी फाइनेंस की जितनी भी न्यूज चल रही है वो सब इसके अंदर मैं इंक्लूड कर रही हूँ। पीडीएफ आप लोगों को मिलेगी नोट्स का। For discount, for extra 15% discount आप लोग मेरा कोड यूज कर सकते हैं पायल 15। ये कोड जो है SSC जीए के कोर्स पे एप्लीकेबल होगा और SSC के economic कोर्स पे एप्लीकेबल होगा। तो आप लोग पायल 15 कोड को यूज करके एक्स्ट्रा 15% डिस्काउंट ले सकते हैं। अगर अपनी तैयारी करने के बाद आप देखना चाहते हैं कि आप कितने प्रिपेयर्ड हैं, तो parcham पे SSC टीयर 1 का टेस्ट सीरीज चल रहा है, आप लोग टेस्ट सीरीज में भी एनरोल कर सकते हैं। तो अपने टॉपिक को हम समझते हैं, that is liquidity adjustment facility, कि लिक्विडिटी होता क्या है पहले ये समझिए। लिक्विडिटी क्या होता है, कैसे इसको कंट्रोल करते हैं, कौन इसको कंट्रोल करता है, इन सब चीजों के बारे में हमें समझना है। हिंदी वाले एस्पिरेंट्स इसको कहेंगे तरलता और अंग्रेजी वाले कह रहे हैं इसको लिक्विडिटी। तो पहले तो हम देखते हैं कि लिक्विडिटी होता क्या है, एक एग्जाम्पल से इन चीजों को समझेंगे। हमें समझना है what is liquidity, ठीक है, लिक्विडिटी किसको कहते हैं हमें ये समझना है। देखो यहां पे कुछ कैश है आपके पास, कुछ कॉइन्स हैं, कुछ कैश है, ठीक है, कुछ कैश है, ये टेन टेन रुपीज के थ्री कॉइन्स हैं। यहां आपके पास गोल्ड है, क्या है, गोल्ड है, और यहां आपके पास एक प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी है, यानी एक प्लॉट पड़ा है, कोई घर पड़ा है, कोई फ्लैट है, यहां पे आपके पास प्रॉपर्टी है। अब आपको क्या करना है, आपको अपनी ट्यूशंस की फीस भरनी है, ट्यूशंस की फीस भरनी है, ठीक है।
फर्स्ट केस समझते हैं, आपके पास कैश है, ट्यूशन फीस की जरूरत सबसे पहले कब पूरी होगी? जब आपके हाथ में कैश है। मींस जैसे ही काउंटर पे बोला कि फीस जमा करवाओ, थर्टी रुपीज आपको फीस जमा करवानी है, आप क्या करेंगे, दस दस के तीन सिक्के उनको दे देंगे और आपकी जरूरत पूरी हो जाएगी। अब मान लीजिए आपके पास कैश नहीं है, आपके पास गोल्ड है। आप क्या करेंगे, इस गोल्ड को लेके सुनार के पास जाएंगे, गोल्ड स्मिथ के पास जाएंगे और कहेंगे इसको कैश में कन्वर्ट कर दो, और वो आपको कैश में कन्वर्ट करके देगा और फिर आप अपनी फीस जो है वो भरोगे। तीसरा केस, आपके पास प्रॉपर्टी है। अब तुम क्या करोगे, प्रॉपर्टी को बेचना निकालोगे, सामने वाला जो कस्टमर मिल रहा है मे बी आपके अकॉर्डिंग रेट्स को एक्सेप्ट करे, रिजेक्ट करे, पेपर वर्क चल रहा है, बहुत समय लग रहा है इसको कैश में कन्वर्ट होने में, कैश में कन्वर्ट होने में ज्यादा समय लग रहा है। कोई भी वो एसेट, कोई भी वो चीज जो कैश में जल्दी से कन्वर्ट हो जाए उसको ही लिक्विडिटी कहते हैं। लिक्विड का मतलब ही होता है कैश। कैश कोई भी वो चीज जो जल्दी से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए उसको कहेंगे ये ज्यादा लिक्विड है। अब जैसे अगर मैं इन तीनों के अंदर एग्जाम्पल मैंने जो आपको दिए, सबसे पहले आपकी जरूरतें कौन पूरी कर रहा है, सबसे पहले आपकी जरूरत कैश ने पूरी की, इसलिए मैंने कहा ये मोस्ट लिक्विड फॉर्म है। ये क्या है, ये मोस्ट लिक्विड फॉर्म है, मतलब कैश को कैश में क्या ही कन्वर्ट करेंगे, ये ऑलरेडी लिक्विड है। और सबसे देरी में कैश किसमें मिलेगा हमको, सबसे देरी में कैश कन्वर्जन किसमें होगा, प्रॉपर्टी में। हम इसको क्या कहेंगे, लीस्ट लिक्विड है। ये क्या है, ये लीस्ट लिक्विड है इस केस के अंदर, मतलब कि हमको कैश में मिल तो जाएगा लेकिन मिलने में हमको टाइम लग जाएगा, हमको समय लग जाएगा, हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। तो लिक्विडिटी का मतलब क्या है, मोस्ट लिक्विड एसेट्स क्या होंगे, जो जल्दी से कैश में कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। और जो कैश में कन्वर्ट होने में थोड़ा समय ले, थोड़ी दिक्कतें आए, उसको हम कहेंगे जैसे प्रॉपर्टी, उसको हम कहेंगे वो कम लिक्विड है, वो लीस्ट लिक्विड है या लेस लिक्विड है। समझ गए, लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है, कैश। अब इंसान की जेब में जितना ज्यादा कैश होगा, इंसान की जेब में जितना ज्यादा कैश होगा वो उतनी ज्यादा डिमांड करेगा। पहले यहां देख लेते हैं, cash is most liquid form, क्योंकि आपकी जरूरत उसी वक्त पूरी कर देता है, ठीक है। जैसे ही आपने कहा कि मुझे तो दूध खरीदना है, मुझे तो मिल्क खरीदना है, आप कैश देंगे और दूध खरीद लेंगे, है ना, यानी उसकी उसी वक्त आपकी जरूरत जो है वो पूरी हो गई। Cash is most liquid form. फिर प्रॉपर्टी जो है वो लेस लिक्विड है, कैश में कन्वर्ट होने में आपको टाइम लगेगा, ठीक है। More liquidity leads to more inflation, ये लाइन क्या कह रही है, more liquidity leads to more inflation. हम ये पढ़ क्यों रहे हैं लिक्विडिटी वाली बातें, अब इससे कॉरिलेट हम ये चीजें करते हैं, समझना। जैसे किसी इंसान के पास, किसी भी व्यक्ति के पास, ये मान लो कोई है पपलू टपलू सा कोई व्यक्ति है, ये कोई इंसान है, ये इसके पास जितना ज्यादा पैसा होगा, इसके पास जितना ज्यादा कैश होगा, ये उतनी ज्यादा डिमांड करेगा।
इसके पास बहुत सारा कैश है, बहुत सारा पैसा है, ये उतनी ज्यादा डिमांड करेगा। मुझे गाड़ी भी चाहिए, मुझे बंगला भी चाहिए, मुझे बड़े बड़े हाथी घोड़े भी चाहिए, मुझे महंगी कार भी चाहिए, मतलब ये डिमांड करे जा रहा है, करे जा रहा है, क्योंकि इसके पास पैसा ज्यादा है, बिकॉज इट, इसके पास लिक्विडिटी ज्यादा है, इसके पास लिक्विड एसेट ज्यादा है। ठीक है, डिमांड हो गई। जितनी ज्यादा डिमांड होगी उतना ज्यादा इन्फ्लेशन बढ़ेगा economy में, उतना ज्यादा इन्फ्लेशन बढ़ेगा economy में। जिसको नहीं पता ये बात, ये मैंने अपने इन्फ्लेशन वाले टॉपिक में समझाया है, इसी यूट्यूब पे आपको वो मिलेगा, आप लोग देख सकते हैं, मेरी क्लास को देख सकते हैं जहां मैंने इन्फ्लेशन एंड इट्स इफेक्ट करवाया है। वहां पे मैंने बताया है कि किस तरीके से एक्सेस मनी सप्लाई इन्फ्लेशन को लीड करती है, इन्फ्लेशन को बढ़ाती है। जितनी ज्यादा डिमांड होगी उतनी ज्यादा इन्फ्लेशन होगी, और जितना ज्यादा मनी होगा डिमांड उतनी ज्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल कि मेरे पास दस रुपए हैं, मैं सोचूंगी क्या कि मुझे बड़े बड़े गाड़ी घोड़े बंगले खरीदने हैं? नहीं, मेरे पास पैसे ही दस हैं, दस ही रुपए हैं मेरे पास। अब यहीं पे मेरे पास दस करोड़ रुपए होते तो मैं उसी हिसाब से अपनी डिमांड्स बढ़ा देती। जितना ज्यादा मनी आपके हाथ में होगा, जितनी ज्यादा मार्केट में लिक्विडिटी होगी, यानी पैसा होगा, कैश होगा, करेंसी होगी, उतना ज्यादा डिमांड होगा और उतनी ही ज्यादा इन्फ्लेशन, उतनी ही ज्यादा महंगाई हो जाएगी। इसका मतलब क्या होगा कि अगर हमें इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, अगर हमें महंगाई को कंट्रोल करना है, तो हमें इस लिक्विडिटी से लड़ना पड़ेगा, हमें इस मनी सप्लाई से लड़ना पड़ेगा, हमें इस कैश से लड़ना पड़ेगा, यानी हमें लोगों के हाथ से ये पैसा छीनना पड़ेगा, ये करेंसी, ये कैश, ये लिक्विडिटी छीननी पड़ेगी। ठीक है, तो ये इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जितनी ज्यादा लिक्विडिटी होगी उतनी ज्यादा इन्फ्लेशन होगा, जितना ज्यादा लिक्विडिटी होगी उतना ज्यादा इन्फ्लेशन होगा। ठीक है, ये बातें आप लोग समझ गए होंगे कि लिक्विडिटी होता क्या है। अब हमें देखना है कि जो rbi है वो किस तरीके से इस लिक्विडिटी को कंट्रोल करता है। इंडिया के अंदर क्या होता है, rbi प्राइस स्टेबिलिटी को मेंटेन करता है। प्राइस को स्टेबल कौन रखता है? rbi को प्राइस स्टेबल रखने होते हैं, यानी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का काम rbi का है। या मैं कह सकती हूं मनी सप्लाई को कंट्रोल करने का काम rbi का है, या मैं कह सकती हूं कि लिक्विडिटी को कंट्रोल करने का काम rbi का है। सब एक दूसरे के सिनोनिम है। तो लिक्विडिटी को कंट्रोल कौन करता है? rbi करता है। तो rbi कैसे करता है? इसके पास कुछ फैसिलिटीज होती हैं, इसके पास कुछ इसके पास कुछ फैसिलिटी होती है जिसको कहते हैं लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी। यानी लिक्विडिटी को, कैश को, मनी सप्लाई को, पैसे को, मुद्रा को एडजस्ट करने की फैसिलिटी।
Liquidity adjustment facility. I hope अब आप टाइटल का मतलब समझ गए होंगे कि हमें करना क्या है। हमें करना यह है कि किस तरीके से rbi मार्केट में लिक्विडिटी को कंट्रोल कर रहा है, उसके पास कौन-कौन से ऐसे ऑपरेशंस हैं, कौन-कौन सी ऐसी पावर है, कौन-कौन सी ऐसी स्पेशल विंडोज हैं जिसकी हेल्प से वो ये सारी लिक्विडिटी को, हमारी पॉकेट के पैसे को rbi दूर बैठा कंट्रोल कर रहा है। ठीक है, this is liquidity adjustment facility, तरलता समायोजन सुविधा, एक ऐसी सुविधा जिससे तरलता को समायोजित किया जा रहा है, यानी कि एडजस्ट किया जा रहा है। ठीक है, तो क्या-क्या चीजें rbi के हाथ में होती है laf में, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी में, वो समझिए। सबसे पहले एक ऑपरेशन हम पढ़ते हैं जिसको कहते हैं REPO rate. क्या कहा जाता है? REPO rate कहा जाता है। पूरा नाम होता है इसका रीपर्चेज ऑप्शन। पूरा नाम होता है रीपर्चेज ऑप्शन, मतलब आपको कुछ ऑप्शन मिल रहा है कोई चीज रीपर्चेज करने का, यानी आपने कुछ बेचा है उसको रीपर्चेज करने का अपने को ऑप्शन मिल रहा है। यहां से इस शब्द से हमें यह बात समझ आ रही है कि हमने कुछ बेचा है और हमारे पास एक ऑप्शन मिल रहा है that we can repurchase it. ठीक है, तो क्या बेचा है और क्या आप रीपर्चेज कर सकते हो, ये समझते हैं हम कि REPO rate होता क्या है। उससे पहले एक बार हम अपनी स्लाइड्स पे नजर मार लेंगे, हमने स्लाइड्स में क्या समझा है। ठीक है, अभी तक हम लोगों ने लिक्विडिटी समझा है, अब हम इस REPO rate को समझ रहे हैं। लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी में फर्स्ट टूल है कि कैसे आप लिक्विडिटी को एडजस्ट कर सकते हो यूजिंग REPO rate. पहले समझो ये REPO rate होता क्या है। बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इस REPO में, Reverse Repo में। नाम सबने सुना है, काम किसी को नहीं पता है ना। तो आज की क्लास में आप लोग नाम के साथ साथ काम भी समझें कि किस तरीके से REPO या Reverse Repo या जितने भी ये विंडोज हैं ये काम करती हैं। समझिए बात को। एक तरफ है rbi और एक तरफ है बैंक्स। एक तरफ है banks, maybe bank, non bank, commercial bank. ठीक है, यानी मैं अपना एग्जाम्पल ले रही हूं एसबीआई को, एक एग्जाम्पल ले रही हूं। कोई भी बैंक हो सकता है, सभी बैंक हो सकते हैं। मैं एसबीआई को पसंद करती हूं तो मैंने यहाँ पे एसबीआई एग्जाम्पल आप लोगों के सामने लिख दिया। ठीक है, एक तरफ है rbi, एक तरफ क्या है, एक तरफ है एसबीआई। अब SBI needs money, SBI RBI को कह रहा है प्लीज थोड़ा सा पैसा दे दो, मुझे लोन दे दो। rbi कह रहा है ठीक है कोई बात नहीं, रोने की क्या बात है, ले लो हंड्रेड रुपीज। लोन दे दिया हंड्रेड रुपीज। ठीक है, लेकिन एसबीआई को यह कहा rbi ने कि ये जो मैं तुझे हंड्रेड रुपीज दे रहा हूं ये शॉर्ट टर्म के लिए है, this is for short term. ऐसा नहीं है लेके बैठ जाओगे चालीस पचास साल के लिए। Within one year, within one year आप ये हमें वापस कर दोगे। वैसे तो फोर्टीन डेज ही होता है, वैसे तो फोर्टीन डेज का ही टाइम मिलता है, बट फिर भी क्या कहा जाता है, चलो ठीक है विद इन वन ईयर आप ये पैसा हमें वापस करोगे।
और जितने टाइम तक लोन आपके पास रहेगा आप हमें कुछ कोलेट्रल रखो। कोलेट्रल क्या होता है? गिरवी रखो, हमारे पास कुछ गिरवी रखो, आपको कुछ गिरवी देना पड़ेगा, कुछ कोलेट्रल देना पड़ेगा, कुछ कोलेट्रल देना पड़ेगा, यानी कुछ गिरवी रखना पड़ेगा, ठीक है। It may be government security, government securities या कुछ भी चीज आपको हमारे पास गिरवी रखनी पड़ेगी। और जब ये पैसा आप वापस करोगे ना तो मुझे 105 रुपीज दे देना। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना लगा दिया? 5% रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा दिया। ये 5% रेट ऑफ इंटरेस्ट ही REPO rate है। मैं रैंडम कोई भी डिजिट्स उठा रही हूं, अभी REPO rate 5 नहीं चल रहा है, जितना चल रहा है चेंज होता रहता है, इसलिए मैं आपको बता नहीं रही हूं। ये होमवर्क आपका है, गूगल करें REPO कितना चल रहा है, Reverse Repo कितना चल रहा है। मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए कोई भी रैंडम डिजिट उठा रही हूं, ठीक है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, फिर से सारी सिचुएशन समझो। एसबीआई ने कहा rbi को कि मुझे कुछ लोन दे दो। rbi ने कहा लोन तो ले ले, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मुझे ये जो पैसा है ये शॉर्ट टर्म के लिए तुझे दे रहा हूं, मींस आपको थोड़े समय के लिए दे रहा हूं, ऐसा नहीं है तुम इसको लेके बैठ जाओगे। This is for 1 year maximum, within 1 year आपको ये पैसा मुझे रिटर्न करना है। और मुझे कुछ गिरवी रखो, तुम भाग गए तो, तुम्हें कुछ नुकसान हो गया तो, तुम ये पैसा ना दे सके तो, मेरे पास कुछ ना कुछ कोलेट्रल रखो, मेरे पास कुछ ना कुछ गिरवी रखो। तो एसबीआई क्या करता है, कुछ गिरवी रखता है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को गिरवी रखता है और शॉर्ट टर्म पे इस पैसे को उधार में ले लेता है। जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे उधार में मिलता है, जिस ब्याज की दर पर, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक्स को rbi से उधारी मिलती है, कुछ कोलेट्रल रख के शॉर्ट टर्म के लिए, उसी को ही REPO rate कहते हैं। मैं फिर से दोहरा रही हूं, सुनना। जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक्स को rbi से शॉर्ट टर्म के लिए कुछ कोलेट्रल देकर उधार मिलता है, लोन मिलता है, उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं REPO rate. अब यहां रीपर्चेज करने की क्या बात आ रही है? रीपर्चेज, एसबीआई को यह ऑप्शन मिलता है कि तुमने जो कोलेट्रल रखा है, जो गिरवी रखा है, तुम मूवीज में, नाटकों में ये देखते होगे ना कि मैं मेरे कंगन गिरवी रखाई, अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए मां ने कंगन गिरवी रख दिए, मतलब कंगन रख दिए और उससे पैसा उठा लाई। जब पैसा वापस दे देगी कंगन उसको वापस मिल जाएंगे, वो कंगन को रीपर्चेज कर लेगी। सेम काम यहां है। एसबीआई ने कहा ठीक है मैं अपना गिरवी रख रहा हूं आपके पास, but I will repurchase it, मैं ये गिरवी आपसे वापस ले लूंगा अपने सारे पैसे आपको चुका के। ठीक है, तो REPO क्या होता है आप लोगों को समझ आ गया। It is the rate of interest at which RBI lends to commercial bank for short term by accepting some collateral. ये वो ब्याज की दर है जिस पर rbi वाणिज्यिक बैंकों को, कमर्शियल बैंक्स को, ठीक है, या ऑल बैंक्स को कुछ लघु समय के लिए, छोटे समय के लिए कुछ गिरवी रखकर उधारी देता है। कौन दे रहा है उधार? rbi दे रहा है। ले कौन रहा है? एसबीआई ले रहा है, यानी कोई भी बैंक या नॉन बैंक ले रहे हैं। समझ गए REPO rate क्या है? तो एक बार हम स्लाइड्स में देख लेते हैं क्या है। The interest rate at which ब्याज की दर यानी interest rate at which RBI lends short term loan to its clients keeping their government security as collateral. ठीक है, समझ गए बात को? क्लाइंट्स क्या करते हैं कि एग्रीमेंट कर लेते हैं कि हम इसको रीपर्चेज कर लेंगे, अपनी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी है जो हमने आपको गिरवी रखा है हम उसको रीपर्चेज कर लेंगे, ठीक है, और इसीलिए नाम क्या पड़ा, REPO, रीपर्चेज ऑप्शन। समझ गए बात को? ठीक है, तो bank can not pledge their SLR quota. अभी इन चीजों में मत जाओ क्योंकि अभी आपको पता ही नहीं कि सीआरआर एसएलआर क्या होता है। ठीक है, वैसे जिसको पता है मैं उसके लिए बता दूं कि bank can not pledge their SLR quota. SLR क्या होता है? Statutory liquidity ratio. Bank अपने पास कुछ अमाउंट रिजर्व करके रखता है, बैंक अपने पास कुछ अमाउंट जो है वो रिजर्व करके रखता है जो वो लोन में नहीं दे सकता किसी को। तो ऐसा कहा गया है इसमें कि एसएलआर के अंदर जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज आपने रखी है वो आप REPO के लिए यूज नहीं कर सकते। ठीक है, आप इस लाइन को हटा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल भी दिक्कत मत मानो इस लाइन को। ठीक है, आप बस इसका मतलब समझिए कि REPO rate क्या होता है, Reverse Repo rate क्या होता है। अब इन शॉर्ट शॉर्ट माइन्यूट डिटेल्स के लिए आप लोग कोर्स को ज्वाइन जरूर करें कि भाई कैसे क्या होता है एसएलआर सीआरआर ये सब कुछ क्या होता है। यूट्यूब पे जितना पॉसिबल होगा मैं अपनी नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगी। ठीक है, मंडे एंड फ्राइडे शाम को चार बजे मेरी क्लासेस रेगुलर कंसिस्टेंसी से आपको मिलती रहेंगी, जिसमें छोटे छोटे कंसेप्ट्स को हम समझते रहेंगे और अपने सफर को आसान बनाते रहेंगे। ठीक है, अब देखते हैं कि इस REPO rate को इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए कैसे यूज किया जाता है। REPO rate को इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए कैसे यूज किया जाता है समझिए। मान लीजिए मैं दो ऑप्शन, मैं दो केस ले रही हूं, ए और बी। ए केस में REPO है फोर परसेंट और बी केस में REPO है फाइव परसेंट, ठीक है, या मैं कह दूं सिक्स परसेंट। It means RBI कितना लेंड कर रहा है ऐसा समझें, ये rbi है, ये एसबीआई है। फर्स्ट केस में rbi ने इसको हंड्रेड रुपीज दिए, फोर परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, यानी एसबीआई को कितने वापस करने हैं, एक सौ चार रुपए वापस करने हैं। एसबीआई को कितने रुपए में मिला ये पैसा, फोर परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। एसबीआई क्या करेगा, अपने कस्टमर्स को कहेगा कि सिक्स परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन मिलेगा। कस्टमर को क्या कहेगा, सिक्स परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको लोन मिलेगा, बिकॉज मुझे चार परसेंट पे ये पैसा मिला है तो कुछ मार्जिन अपना रख के मैं छह परसेंट पे आपको दूंगा। अब मान लीजिए, मान लीजिए कि एस rbi ने ये REPO rate बढ़ा के सिक्स परसेंट कर दिया, मतलब कि अब एसबीआई को सिक्स परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे अगर ये रुपया मिल रहा है तो एसबीआई अपने कस्टमर को क्या कहेगा कि मैं आपको एट परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दूंगा। अपने कस्टमर्स को क्या कहेगा, मैं आपको एट परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दूंगा।
यानी जो पैसा पहले कस्टमर्स को, हम जैसी आम जनता को एसबीआई से 6% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल रहा था, आज वही पैसा 8% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिलने लगा। 8% रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिलने लगा, यानी हमको कॉस्टली लोन मिल रहा है, हमको लोन महंगा मिल रहा है, तो हम पहले से कम लोन लाएंगे। कम लोन लाएंगे तो अपने पास पैसा कम होगा, मनी कम होगा, मनी कम होगी तो हमारी डिमांड भी कम होगी, है ना। मैंने क्या कहा कि हमें लोन जो है वो कॉस्टली मिला, लोन कॉस्टली मिला, लोन कॉस्टली मिला तो हम पहले से कम लोन लाए, हम लेस लोन लेके आए हैं बैंक से, लेस लोन लाए हैं तो हमारे पास मनी भी कम हो गया, मनी कम हो गया, मनी कम हो गया तो अब क्या हुआ, हमने अपनी डिमांड कम कर दी। डिमांड कम करते ही इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल हो जाएगा, डिमांड कम करते ही इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल हो जाएगा। समझ गए कि अगर हमें इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है तो हम REPO rate को इंक्रीज कर देंगे ताकि मार्केट में लोन महंगा जाए, लोन महंगा जाएगा तो लोग कम लोन लाएंगे। ये होता है repo operation to control liquidity. आपने लिक्विडिटी कंट्रोल कर ली, आपने पैसे को कंट्रोल कर लिया, मार्केट में अब ज्यादा लोन है ही नहीं, ठीक है, तो डिमांड कहां से होगी, और इस तरीके से इन्फ्लेशन जो है वो कंट्रोल हो जाएगा। इसको कहते हैं REPO rate, ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, repo rate. That repo rate is your policy rate, इसको पॉलिसी रेट भी कहते हैं, टू कंट्रोल इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए इसको यूज किया जाता है, यानी लिक्विडिटी कंट्रोल करने के लिए इसको यूज किया जाता है। ये है REPO rate, ठीक है। अब इसके बाद हम समझते हैं कि Reverse Repo rate क्या होता है। Reverse Repo rate क्या होता है इसको समझो। रिवर्स का मतलब उल्टा हो गया काम, है ना, लेने वाला अब पैसे देगा एसबीआई। अब rbi कह रहा है एसबीआई को यार थोड़ा सा लोन दे दो, अब ये इसको हंड्रेड रुपीज दे रहा है, ठीक है, ये इसको हंड्रेड रुपीज दे रहा है। अब एसबीआई को अपनी बेइज्जती याद है कि तुमने क्या कहा था, एक साल से पहले पहले वापस कर दूं, अब तुम भी भैया हमें ये पैसा जो है हम आपको शॉर्ट टर्म के लिए दे रहे हैं, शॉर्ट टर्म के लिए दे रहे हैं हम ये मनी आपको, और तुमने हमसे क्या कहा था, कुछ गिरवी रखें, तो तुम भी अब हमारे पास कुछ गिरवी रख देना, कुछ कोलेट्रल रख देना हमारे पास, कुछ ना कुछ कोलेट्रल रख देना अब हमारे पास, ठीक है। तुम हमसे बड़े हो, हमारे काम आ जाते हो मुसीबत में, हम इतनी दया तुम पे कर देंगे। तुम तुमने हमसे क्या कहा था कि 105 रुपए वापस करें, 105 रुपीज वापस करें, तुम ऐसा करना तुम 104 रुपीज वापस कर देना, ठीक है, तुम 104 रुपीज वापस कर देना या 104 रुपए 35 पैसे वापस कर देना। यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना लगा दिया, 4.35%। कितना लगा दिया, 4.35%।
ये हो गया Reverse Repo. जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे rbi बैंक्स से पैसा ले रहा है for short term by giving some collateral, by depositing some collateral, कुछ कोलेट्रल को डिपॉजिट करवा के, कुछ गिरवी को डिपॉजिट करवा के जो शॉर्ट टर्म के लिए rbi ने मनी लिया है, जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लिया है, उसको हम Reverse Repo rate कहते हैं। रिवर्स क्यों कह रहे हैं? बिकॉज अब rbi ले रहा है और एसबीआई दे रहा है। समझ आ गई बात? इसको Reverse Repo कहते हैं। आप में से बहुत सारे एस्पिरेंट्स के दिमाग में ये आएगा कि मैम आर, इसको rbi को क्या जरूरत पैसे की, rbi को क्या जरूरत है पैसे की? बहुत सारे एस्पिरेंट्स के दिमाग में ये आएगा कि मैम अगर rbi में पैसा नहीं है तो फिर तो सारे बैंक बर्बाद हो जाएंगे, क्योंकि वो तो बैंकर्स बैंक है, वो तो सुप्रीम बैंक है, सुपरवाइजर है, तो rbi को क्या जरूरत पड़ी पैसे की? rbi को जरूरत नहीं पड़ी पैसे की, जरूरत नहीं पड़ी, लेकिन मार्केट में पैसे को कंट्रोल करने के लिए उसने ये एक्शन लिया है। कैसे समझते हैं एक सिचुएशन से। यहां पे एक व्यक्ति है, उनका नाम है पापा, है ना, पापा हैं ये किसी के फादर हैं ये। यहां पे उसके बेटे हैं, इसके बेटे हैं, ठीक है। ये बेटे बिल्कुल ड्रिंक, बहुत ज्यादा ड्रिंक करते हैं। ये जो बेटा है इसका, ये सन है, ये बिल्कुल बहुत सारी ड्रिंक करता है ये, है ना, बेवड़ा टाइप का है, ड्रिंक करता है ये। अब क्या हुआ, पिताजी बिल्कुल शरीफ, बिल्कुल भी नहीं पीते, और बेटा बहुत ज्यादा पी रहा है, और हर रोज रात को दो बोतल ले आता है अपने पास, रात को पीने के लिए रोजाना दो बोतल ले आता है, ठीक है, रोजाना रात को दो बोतल पी के सोता है। अब पिताजी को बुरा लग रहा है, पिताजी ने बहुत समझाया बट बेटा नहीं मान रहा है, नहीं मान रहा है। तो पिताजी ने क्या कहा कि क्यों ना मैं ऐसा करूं, क्यों ना मैं ऐसा करूं कि इसकी ये दो बोतल मैं मेरे पास मंगवा लूं। तो क्या किया पिताजी ने, सम, समझना इस बात को, पिताजी को पीनी नहीं थी, पापा को पीनी नहीं है, लेकिन उन्होंने क्या कहा अपने बेटे को कि बेटा आज मैं पीऊंगा और तू ये दो बोतल मुझे दे दे। बेटे ने कहा पापा कोई बात नहीं, बोतल आप ले लो। यानी बेटे के पास अब शराब पीने के लिए नहीं बची, पापा को पीनी नहीं थी, पर किस लिए ये शराब अपने पास मंगवाई? बिकॉज बेटा ना पी सके। अब ये पापा है rbi, बेटा है एसबीआई। एसबीआई के पास बहुत सारा मनी है, बहुत सारा मनी है, और इस मनी से ये बहुत सारा लोन दे रहा था। अब क्या करे rbi ऐसा जिससे ये एसबीआई लोन ना दे सके, जिससे ये बेटा शराब ना पी सके? क्या करे जिससे एसबीआई लोन ना दे सके? बैंक ने सोचा क्यों ना इसका पैसा मैं मेरे पास मंगवा लेता हूं, इसके पास पैसा ही नहीं रहेगा, इसके पास मनी ही नहीं रहेगा, ये लोन कहां से देगा? तो rbi ने क्या कहा कि सुनो बैंक, एक बात सुनो, तुम ये अपना पैसा, तुम ये अपनी मनी मुझे दो, तुम ये अपनी मनी मुझे दो, ठीक है, ये मनी तुम मुझे दो।
अब इसके पास लोन देने के लिए बचा ही नहीं है, इसके पास पैसा ही नहीं बचा है लोन देने के लिए। rbi ने उसका एक्सेस मनी अपने पास मंगवा लिया और कहा तुम्हें क्या चाहिए मार्केट से, इंटरेस्ट चाहिए ना, इंटरेस्ट मैं दूंगा तुमको, इंटरेस्ट मैं दूंगा तुमको, लेकिन ये मनी तुम मार्केट में मत दो, मार्केट में मत दो, तुम ये पैसा मुझे दो। तो Reverse Repo में rbi पैसा क्यों मांग रहा है बैंकों से? उसको चाहिए नहीं, लोन नहीं मांग रहा है वो। वो क्या कर रहा है, बैंकों का एक्सेस पैसा अपने पास मंगवा लेता है, बैंकों का एक्सेस पैसा अपने पास मंगवा लेता है शॉर्ट टर्म के लिए, सो that, so that कि जो मार्केट में इन्फ्लेशन बढ़ रहा था, जो ये लोग मार्केट में लोन दे रहे थे वो लोन ना दे सके। तो इसको कहते हैं Reverse Repo rate. जब rbi एक्सेस मनी, बैंकों की एक्सेस मनी अपने पास मंगवा लेता है कोलेट्रल को देके शॉर्ट टर्म के लिए, इसको कहते हैं Reverse Repo. एक बार आप लोग स्लाइड्स में देख लीजिए क्या होता है reverse repo. It is the interest rate at it is the interest rate that clients earn. Clients कौन है rbi के? सारे बैंक्स, जो बैंकों को मिलता है interest rate when parking their surplus funds with RBI for short period to earn interest. जब जो बैंक है अपने सरप्लस फंड को, अपने एक्स्ट्रा फंड को rbi के पास शॉर्ट पीरियड के लिए पार्क कर देते हैं इंटरेस्ट को कमाने के लिए, इसको कहते हैं Reverse Repo. ये REPO के जैसा ही है, ठीक है। इसमें rbi गवर्नमेंट सिक्योरिटी देगा, यानी कोलेट्रल कौन दे रहा है? rbi कोलेट्रल देगा, ठीक है। Reverse Repo हमेशा REPO से कम होगा, Reverse Repo हमेशा REPO से कम होगा। REPO में कुछ परसेंट माइनस कर दो, Reverse Repo निकल आएगा। अभी कितना कर रहे हैं? 65 बेसिस पॉइंट। अगर REPO 4% है, अगर मान लीजिए REPO 4% है, तो Reverse Repo कितना होगा? 4 माइनस पॉइंट सिक्सटी फाइव यानी 3.35। अगर REPO, अगर REPO 4.65 है तो Reverse Repo कितना होगा? Reverse Repo कर देंगे माइनस पॉइंट सिक्स फाइव यानी 4%। पॉइंट सिक्स फाइव का गैप रखा है, REPO हमेशा ज्यादा होगा, Reverse Repo कम होता है। तो ये होता है Reverse Repo इन, इन, मतलब Reverse Repo का मैकेनिज्म। ये हमने समझा कि रिवर्स क्यों कह रहे हैं, because इसमें rbi उधार ले रहा है। उधार शब्द सिर्फ समझाने के लिए यूज कर रही हूं, यानी एक्सेस मनी को, बैंक्स की एक्सेस मनी को अपने पास मंगवा लेता है ताकि वो लोग इसका मिसयूज ना कर सके, मार्केट में लोन ना पहुंचा सके और इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड रहे। अपने को तो लिक्विडिटी कंट्रोल करनी है। तो ये होता है Reverse Repo का ऑपरेशन, ठीक है। तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं दोनों में डिफरेंस। देखो REPO में क्या हो रहा है, REPO और Reverse Repo दोनों ही शॉर्ट टर्म के लिए है, दोनों ही शॉर्ट टर्म के लिए है, लेस देन 1 ईयर के लिए है, दोनों ही शॉर्ट टर्म के लिए है।
दोनों में ही कोलेट्रल यूज किया जा रहा है। यहां भी कोलेट्रल होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटी, यहां भी कोलेट्रल होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ठीक है। यहां पे rbi बैंक्स को देता है मनी, कहां देता है? बैंक्स को देता है। लोन कहां देता है? बैंक्स को देता है। यहां पे rbi बैंक्स से लेता है, ठीक है, बैंक्स से लेता है मनी, ठीक है। ये हाई होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका ज्यादा होता है, इसका लेस देन REPO होगा। लेस देन REPO कितना कम होगा? REPO माइनस पॉइंट सिक्स फाइव, ये हमारा Reverse Repo आ जाएगा, ठीक है। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए REPO को इंक्रीज कर दिया जाता है और REPO और Reverse Repo में पॉइंट सिक्स फाइव का गैप रहेगा। जैसे REPO बढ़ेगा Reverse Repo भी बढ़ जाएगा। तो ये REPO और Reverse Repo का ऑपरेशन था जो हमने समझा। अब कुछ स्पेशल विंडोज आई हैं। ये स्पेशल विंडोज कौन सी हैं? ट्वेंटी ट्वेंटी में, ट्वेंटी ट्वेंटी में कुछ स्पेशल तरीके के कारनामे rbi ने प्रस्तुत किए। एक शब्द है standing deposit facility. Standing deposit facility ये क्या होता है समझना। यहां भी क्या होता है, इन बैंक्स के पास बहुत सारा एक्सेस फंड पड़ा है, बैंक्स के पास बहुत सारा एक्सेस फंड पड़ा है। अब बैंक्स को क्या कहा कि तुम मार्केट में ये पैसा नहीं दोगे, मार्केट में ये पैसा नहीं दोगे, अगर तुमने लोन दे दिए तो महंगाई बढ़ जाएगी, इतनी सारी लिक्विडिटी हो जाएगी सबके पास कि वो लोग इन्फ्लेशन बढ़ा देंगे। तुम एक काम करो, ये एक्सेस फंड हमें दे दो, तुम ये एक्सेस फंड हमें दे दो, हमारे पास दे दो, तुम्हारे पास जितना भी पैसा है, हम आपको इंटरेस्ट देंगे, हम आपको ब्याज देंगे, ठीक है, हम आपको इंटरेस्ट देंगे। ये एक्सेस फंड आप हमें दे दो, हम आपको इंटरेस्ट देंगे। तुमको बाहर मार्केट से इंटरेस्ट ही चाहिए ना, हम आपको इंटरेस्ट देंगे। आप कह रहे हो मैडम यही तो Reverse Repo में किया था, एक्सेस फंड रख लिया और इंटरेस्ट दे दिया, यही तो rbi ने Reverse Repo में किया था। फिर Reverse Repo और स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में फर्क क्या है? फर्क यह है कि Reverse Repo में rbi ने कोलेट्रल का यूज किया था, rbi ने बैंक्स के पास कुछ गिरवी रखा था, कुछ कोलेट्रल रखा था, कुछ गिरवी रखा था, लेकिन यहां पे कुछ भी गिरवी नहीं रखेंगे। बस ये होगा कि बैंक्स इसको पैसा दे देगा, एक्सेस मनी पार्क कर देगा और rbi इनको इंटरेस्ट दे देगा। rbi कुछ भी कोलेट्रल के रूप में कुछ भी गवर्नमेंट सिक्योरिटी बैंक्स में नहीं रखेगा। तो Reverse Repo और स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी में बस एक ही डिफरेंस है, वो डिफरेंस है कोलेट्रल का। Reverse Repo में rbi कोलेट्रल देता है बैंक्स को, यहां पे कोलेट्रल नहीं देता, ठीक है। Reverse Repo में भी बैंक एक्सेस फंड को rbi में डिपॉजिट करवाता है, यहां भी एक्सेस फंड को rbi में डिपॉजिट कराता है। Reverse Repo में भी rbi इंटरेस्ट देता है, SDF में भी rbi इंटरेस्ट देता है। इसको कहते हैं स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। समझ गए? यानी डिपॉजिट की फैसिलिटी दे दी rbi ने कि आप अपना एक्सेस फंड हमें डिपॉजिट करवा दें, हम आपको इंटरेस्ट देंगे।
अगर ये पैसा वो मार्केट में लोन में दे देते तो लिक्विडिटी इतनी बढ़ जाती कि इन्फ्लेशन कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता। ये होता है स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। उसके बाद क्या है देख लीजिए, bank can park their excess fund with RBI. Excess fund को rbi में पार्क कर देते हैं विदाउट एनी कोलेट्रल, कोई कोलेट्रल यूज नहीं होता शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट को अर्न करने के लिए। ठीक है, समझ गए। Reverse Repo में कोलेट्रल डिपॉजिट होता है rbi के द्वारा, लेकिन SDF में कोई भी कोलेट्रल यूज नहीं होता है। I hope आप लोग डिफरेंस समझ रहे हैं REPO का, Reverse Repo का और SDF का। ये लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन क्या होता है, लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन क्या होता है समझिए। REPO याद है आप लोगों को? REPO में क्या किया था, एक तरफ rbi है, एक तरफ एसबीआई है। rbi ने इसको 100 रुपया लोन दिया for short term, for short term, ठीक है। बहुत ही कम समय में ये गिरवी रखता है, कोलेट्रल रखता है। बहुत ही कम समय में एसबीआई को ये पैसा रिटर्न करना पड़ रहा था। एसबीआई बोला कि यार इसका मैं फायदा भी नहीं उठा पाता, एक साल पूरा हो जाता और मुझे पैसा आपको वापस करना पड़ता है, मुझे फायदा नहीं हो रहा इस चीज से। तो rbi ने क्या कहा, ठीक है आपको मैं लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन बताता हूं। लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन क्या है? REPO ऑपरेशन जैसा है बिल्कुल सेम, यहां भी रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, यहां भी कोलेट्रल यूज होगा, लेकिन यहां शॉर्ट टर्म के लिए नहीं पैसा रखा जाता, यहां लॉन्ग टर्म के लिए रखा जाता है। REPO में आपको मैक्सिमम 1 ईयर का समय मिलता है। बैंक्स को क्या कहा जाता है कि एक साल के अंदर अंदर तुम पैसा वापस कर देना, लेकिन लॉन्ग टर्म REPO में क्या कहा जाता है, एक साल से 3 साल तक आपके पास समय है, 1 ईयर टू 3 ईयर आपके पास टाइम है, 3 साल तक तुम इस पैसे को यूज कर सकते हो, विद इन 3 इयर्स आपको ये पैसा वापस करना है। ये मर्जी आपकी है, चाहे एक साल में दो चाहे 3 साल में दो, मैक्सिमम 3 इयर्स का टाइम आपके पास है, आप 3 साल तक इस पैसे को यूज कर सकते हैं, ठीक है, ताकि ज्यादा टाइम तक आपके पास पैसा रहे और आप इसका फायदा उठा सके। ये होता है लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन। सब कुछ बिल्कुल सेम है REPO की तरह, बस टेनोर का फर्क है, यानी टाइम पीरियड का फर्क है। वहां पे फॉर लेस देन 1 ईयर दिया जाता है, यहां 1 ईयर टू 3 ईयर बैंक्स को rbi लोन दे देता है, ठीक है। ये होता है लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन। फिर एक और स्पेशल विंडो आई है, समझना स्पेशल विंडो, ये आत्मनिर्भर स्कीम जो चली थी कोरोना के दौरान, जब ये इसको लेके आए हैं, इसमें क्या होता है, REPO होता है शॉर्ट टर्म के लिए, लेकिन फरवरी 2020 से rbi ने लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन को अनाउंस किया है। 1 साल से 3 साल का टेनोर है और इसमें बैंक्स को 1 लाख करोड़ तक का लोन मिल सकता है। लिमिट्स लगा दी कि आप मैक्सिमम 1 लाख करोड़ तक का ही लोन ले सकते हो और मिनिमम अमाउंट आप 1 करोड़ ले सकते हो।
मिनिमम एक करोड़ ले सकते हो, मैक्सिमम एक लाख करोड़ ले सकते हो। ई कुबेर प्लेटफॉर्म, ई कुबेर क्या है? rbi का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां से ये सब खरीद बेची होती है, ठीक है। इंटरेस्ट रेट जो लगेगा वो कंपाउंड इंटरेस्ट लगेगा, एनुअली कंपाउंडेड होगा वो। ये होता है लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन, मतलब समय बढ़ा दिया, लॉन्ग टर्म दीर्घ अवधि का कर दिया है। उसके बाद targeted long term repo operation, मतलब कुछ टारगेट बना दिया है, कुछ टारगेट बना दिया है, इसको समझते हैं। ये targeted long term repo operation क्या होता है। देखो इधर है rbi, इधर है एसबीआई, बिल्कुल सेम है। क्या कहा कि जो पैसा तुम ले रहे हो मुझसे, ये सौ रुपए जो तुमने लिए हैं, ये तुम तीन साल तक अपने पास रख सकते हो, यानी विद इन थ्री इयर्स आपको ये पैसा वापस करना है, ठीक है, आपको ये पैसा वापस करना है, तब तक आपकी कोलेट्रल हमारे पास रहेगी, ठीक है, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा वो लगेगा। अब हम पढ़ रहे हैं targeted long term repo operation. Targeted long term repo operation में क्या होता है? कुछ टारगेट दे दिया। क्या टारगेट दे दिया कि इस ऑपरेशन का यूज करके आप जितना अमाउंट हमसे ले रहे हो इसका एक्स परसेंट, इसका एक्स परसेंट आप लोगों को नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी में देना पड़ेगा। नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी में देना पड़ेगा। ये कंपनी कौन सी होती है? जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है जो मान लो पुल बनाने के ठेके लेती है, भाई हमारा काम है ब्रिज बनाना, हमारा काम है घर बनाना, हमारा काम है बिल्डिंग्स बनाना। आपको ऐसी कंपनी में ये पैसा देना पड़ेगा। कुछ अमाउंट, जितना लोन आप हमसे लोगे उसका एक्स परसेंट आपको इन कंपनीज में देना पड़ेगा। ये मे बी मुथूट हो सकती है, हाउसिंग फाइनेंस की कंपनी हो सकती है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी हो सकती है, जो बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स करती हैं, क्योंकि उनको फंड नहीं मिल रहा था कोविड में, उनको फंड नहीं मिल रहा था, जिसके कारण उनके पास फंड की कमी हो गई थी और फंड की कमी की वजह से वो लोग अपने प्रोजेक्ट्स आगे नहीं रन कर पा रहे थे। तो rbi ने क्या कहा कि जो भी पैसा आप हमसे लेते हो, बैंक्स को कहा लॉन्ग टर्म में जो भी पैसा आप हमसे लोगे उसका एक्स परसेंट आप एनबीएफसी में दोगे। इसको कहते हैं टारगेटेड, मतलब आपने टारगेट बना दिया कि ये पैसा इस टारगेटेड जगह पे ही जाएगा, targeted long term repo operation, ठीक है। अब इसके बाद एक और टर्म है, पहले समझ लेते हैं हमारी स्लाइड्स क्या कहती है। हमारी स्लाइड्स कह रही है कि targeted long term repo operation क्या होता है, तीन साल का लोन मिल जाएगा, ठीक है। ऐसा कहा है कि एक्स परसेंट जो लोन मिला है उसका एक्स परसेंट एनबीएफसी कंपनी को ही देना पड़ेगा, नॉन banking फाइनेंशियल कंपनी को ही देना पड़ेगा। Clear. Next is special LTRO, मतलब कुछ और स्पेशल कर दिया है, कुछ और स्पेशल कर दिया है। क्या स्पेशल कर दिया है? अब अगली विंडो हम पढ़ रहे हैं special targeted long term repo operation. हमने समझा REPO ऑपरेशन, हमने समझा लॉन्ग टर्म REPO ऑपरेशन, हमने समझा targeted long term repo operation. अब हम समझ रहे हैं ये स्पेशल टारगेटेड क्या है। कुछ स्पेशल लोगों को टारगेट्स दे दिए हैं, क्या दे दिए हैं समझो।
rbi ने कहा बैंक्स को कि ठीक है भैया, तुम हमसे लोन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, तुम हमसे लोन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, ये हंड्रेड रुपीज आप हमसे ले लीजिए और आपको तीन साल में, विद इन थ्री इयर्स आपको ये पैसा वापस करना है। ठीक है, इंटरेस्ट आप पे लगेगा, कोलेट्रल आपको देना है और तीन साल तक आप ये पैसा हमें वापस कर देना। लेकिन एक शर्त है, जो ये पैसा आप ले रहे हो हमसे स्पेशल टारगेटेड के नाम का जो पैसा ले रहे हो, ये पैसा दो ही जगह लोन में दोगे। दो जगह कौन कौन सी? एक तो एमएसएमई में, micro small and medium enterprises में, मतलब जो छोटे छोटे व्यापारी हैं, micro small and medium enterprises, जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं, दस लाख से कम का जिनका काम होता है एक साल में, ऐसी जगह पे ही तुम लोन दोगे। एक तो तुम लोन दोगे एमएसएमई में, micro small and medium enterprises में, और दूसरा दोगे तुम अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में, दूसरा दोगे असंगठित क्षेत्र यानी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में, जिन लोगों को कोरोना की वजह से बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है। जो पैसा है वो दो जगह जाएगा, एक जाएगा एमएसएमई में, एक जाएगा अनऑर्गेनाइज सेक्टर में। मतलब आपको स्पेशल टारगेट्स दे दिए। नाम क्या दे दिया? Special targeted long term repo operation. समझ गए? ताकि इन लोगों तक भी पैसा पहुंच सके। कोविड की वजह से इनके काम सबके ठप हो, ठप हो गए थे, कंस्ट्रक्शन साइट्स बंद हो गई थी, है ना, कहीं पे जो ये मिस्त्री मजदूर काम करते थे कोई फायदा नहीं हो रहा था उनको, कोविड के दौरान लॉकडाउन लगा हुआ था, तो उनको पैसे की कमी हो गई थी प्रोजेक्ट्स पूरे करने के लिए। इस चीज के लिए ये special targeted long term repo operation RBI लेके आया है। तो ये सब स्पेशल विंडो थी rbi की जिसके बारे में हमने जाना। एक बार स्लाइड्स में देख लेते हैं कि इसमें क्या होता है। RBI loans for three years only, सिर्फ जो ये स्पेशल टारगेटेड है वो केवल स्मॉल फाइनेंस बैंक को ही दिया जाएगा, बड़े बैंक्स को नहीं दिया जाएगा, मतलब कि कमर्शियल बैंक्स को नहीं दिया जाएगा, ओनली स्मॉल फाइनेंस बैंक को ही दिया जाएगा इस वाले ऑपरेशन में। और कहा जाएगा कि आप जो भी पैसा हमसे लेंगे वो पैसा आप इन दो सेक्टर में डिपॉजिट करवाएंगे, इन दो सेक्टर में ही आपको लोन देना है। यह है special long term repo operation. अब कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, मुझे स्टूडेंट्स ने कहा मैम क्वेश्चन को हिंदी में भी लिख दिया कीजिए, तो मैंने हिंदी में भी लिख दिया। What do we call the rate at which the Reserve Bank of India lends money to commercial bank? भारतीय रिजर्व बैंक जिस दर पर वाणिज्यिक बैंकों को धन उधार देता है उसे हम क्या कहते हैं? आप देखिए ये क्या कह रहा है, rbi दे रहा है, rbi दे रहा है किसको? कमर्शियल बैंक्स को। मींस हमने देखा था एक तरफ rbi एक तरफ एसबीआई, ठीक है, कौन दे रहा है? rbi दे रहा है, ठीक है, और ये वापस करेगा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो कौन सा ऑपरेशन था वो? क्लियर हो गया होगा दिमाग में, REPO ऑपरेशन था। REPO ऑपरेशन में rbi बैंक्स को लेंड करता है, बैंक्स को उधार देता है। आंसर क्या आ जाएगा? ए। क्वेश्चन नंबर टू क्या है?
क्वेश्चन नंबर टू है कि आपको special targeted long term repo के बारे में सही कथन छांटना है। लक्षित दीर्घकालिक REPO संचालन के बारे में कौन सा सत्य है, ट्रू समझना है। टेन्योर जो होता है वो लेस देन वन ईयर होता है, गलत बात है, तीन साल तक का टेन्योर होता है। लेस देन वन ईयर तो REPO का था, ये तो Targeted Long Term Repo है, तो टेन्योर जो है वन, वन ईयर से ज्यादा का है। अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर और एमएसएमई में ही इसका अमाउंट यूज होगा, बिल्कुल सही बात है। आंसर विल बी ओनली टू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे question number three. It is the uncollateralized phenomena used by commercial bank to earn interest. आपको पहचानना है कि इनमें से कौन सा फिनोमिना ऐसा था, कौन सा ऑपरेशन ऐसा था जिसमें कोलेट्रल यूज नहीं होता था और इंटरेस्ट को अर्न करने के लिए पैसे को जमा करवाया जाता था rbi में। यानी याद करो, ये rbi है, इधर एसबीआई है। एसबीआई इसको अपना एक्सेस मनी, एक्सेस फंड जमा करवा रहा है और कोलेट्रल नहीं दे रहा है। rbi कोलेट्रल नहीं देता है। अगर कोलेट्रल देता तो इसको Reverse Repo कह देते। कोलेट्रल नहीं दे रहा है, बस इंटरेस्ट दे रहा है। तो क्या कहा था मैंने इसको, ये क्या है? ये है standing deposit facility. Answer will be A, standing deposit facility. ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर आपकी स्क्रीन पे। टू कॉम्बैट इन्फ्लेशन, मुद्रास्फीति से निपटने के लिए क्या करेंगे? REPO को बढ़ाया, REPO को डिक्रीज कर दिया, कोई चेंज नहीं किया, या नन ऑफ द अबव, इनमें से कुछ भी सही नहीं है। तो हमने देखा कि अगर हमें इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है, इट मींस डिमांड कंट्रोल करनी है। इट मींस हमको क्या करना है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है तो हमें डिमांड कंट्रोल करनी है, डिमांड कम करनी है। डिमांड कम कैसे होगा? जब मनी कम होगा। मनी कम कैसे होगा? जब लोन जो है वो महंगे मिलेंगे, लोन जो है वो कॉस्टली मिलेंगे। लोन कॉस्टली कब मिलेंगे? जब repo rate ज्यादा होगा। REPO rate को बढ़ा देंगे टू कॉम्बैट इन्फ्लेशन। ठीक है, आई होप आप लोगों को ये सीरीज अच्छी, अच्छी लगी है, ये सीरीज पसंद आई है, आपको इससे कंसेप्ट समझने में कुछ आसानी हुई होगी, थोड़ा सा टॉपिक आपको आसान लगा होगा। Thank you so much, take care, bye bye.